ॐ अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। भगवते वासुदेवाय ओम नमो भगवते वासुदेवाय ओम नमो भगवते वासुदेवाय। Srimad Bhagavatam. हम्म पहला कैंटो उन्नीसवां अध्याय। तो श्लोक संख्या अड़तीस सैंतीस हम कर चुके हैं। तो हमने सुना कि शुकदेव गोस्वामी मंच पर आ गए हैं और परीक्षित महाराज उनको ग्लोरीफाई कर रहे हैं। इससे पहले कि उनसे प्रश्न पूछे तो हमने ये चर्चा करी थी कि वैदिक कल्चर बहुत ही रिच है। उस कल्चर में आप सीखेंगे, यदि आप भागवतम को ध्यान से सुनेंगे तो एक कल्चर डेवलप होता है। इसलिए कहते हैं कि बच्चों को भी इसको सुनाना चाहिए, सो दैट बच्चे अंडरस्टैंड करें कि किसी का वेलकम कैसे किया जाता है, किसी को प्रणाम कैसे किया जाता है, किसी को ग्लोरीफाई कैसे किया जाता है। क्योंकि ये चीज़ें समाप्त होती जा रही हैं। मशीनीकरण के संसार में आदमी आदमी से बात नहीं करता है ना, आज के डेट में सिर्फ मशीन से बात कर रहा होता है, मशीन में ही चैट कर रहा होता है किसी से। तो जो व्यवहारिक चीज़ें हैं वो समाप्त होती जा रही हैं। जैसे व्यवहारिक चीज़ें क्या थी पुराने ज़माने में, जैसे मिलना, ग्रीट करना, प्रणाम करना, पैर छूना, दंडवत करना और भोजन पे बुलाना। भोजन पे बुलाना कैसे है, भोजन बुला के पहले उसको कोई सीट प्रदान करना, हाथ धुलाना, वहीं पर हाथ धुलाए जाते थे, तौलिया देना, मतलब बहुत ही छोटी छोटी बारीक बारीक चीज़ें, ये समाप्त होता जा रहा है, व्यवहारिकता समाप्त हो जा रही है। लेकिन अगर इन ग्रंथों को ध्यान से सुनेंगे हमारे बच्चे बचपन से ही, तो उन्हें पता चलेगा कि प्रश्न पूछना भी एक कला है, जो कि हम देख सकते हैं पूरी भागवतम में देखेंगे। तो परीक्षित महाराज ग्लोरीफाई कर रहे हैं, वेलकम कर रहे हैं, प्रणाम कर रहे हैं शुकदेव गोस्वामी को, आप बता रहे हैं कि आप कितने महान हैं। और आज उन्होंने पहला प्रश्न पूछा इससे पहले कि बताइए कि जो व्यक्ति सभी लोगों के लिए लिए संसार में क्या करनी है, जो जीवित है अभी मरणासन है, सभी के लिए क्या एक्चुअली में करनी है। तो बता रहे हैं कि ये कैसे संभव है कि आप स्वेच्छा से यहाँ पर आ गए, इट इज़ नॉट पॉसिबल, भगवान की कृपा से ही आप यहाँ पर आए हैं और अब हमें मार्ग दिखाइए। आगे बोलते हैं, यत श्रोतव्यम अथो जप्यम यत कर्तव्यम निभि प्रभो स्मर्तव्यम भजनीयम वा ब्रूहि यद्वा विपर्ययम। कृपया मुझे बताएं कि मनुष्य को क्या सुनना चाहिए, क्या जपना चाहिए, क्या स्मरण करना चाहिए, क्या पूजना चाहिए, और यह भी बताएं कि उसे क्या-क्या नहीं करना चाहिए। कृपया करके मुझे यह सब बतलाएं। हम किसी संत के पास जाते हैं तो ये पूछने में डरते हैं, हाँ क्या नहीं करना चाहिए, पता नहीं क्या बोल देंगे ना करने को, फटाफट जाओ, दक्षिणा दो, आशीर्वाद दो जी, आशीर्वाद दो, भाग लो वहाँ से। हम्म, वास्तव में ये पूछना बड़ा अनिवार्य है। हमें कई प्रश्न पूछने चाहिए। आप मेरे से प्रसन्न तो हैं, मैं आपको सर्व कर पा रहा हूँ, हम्म, मेरे कार्य में, मेरे व्यवहार में जरूर कोई त्रुटि होगी, आपको कोई त्रुटि लगती है तो कृपया बताइए। कई प्रश्न पूछने चाहिए। यहाँ बता रहे हैं कि मुझे क्या सुनना चाहिए बताइए। हमने कई लोगों को देखा है, देखिए ये परीक्षित महाराज हैं, ये आपको और मेरे को सिखा रहे हैं कि ऐसा नहीं गए यूट्यूब में और जाके कोई भी लेक्चर उठाया और सुन लिया। परीक्षित महाराज जी पूछ रहे हैं क्या सुनना चाहिए। क्वेश्चन है, क्या हम पूछते हैं कि हमें क्या सुनना चाहिए? <laughs> या हम जाते हैं कोई लेक्चर उठाते हैं और सुनना शुरू कर देते हैं। हम्म? फिर पूछ रहे हैं क्या जपना चाहिए। हम सब लोगों ने कई सारे मंत्र बना रखे हैं, नहीं मेरे दादाजी ये मंत्र जपते थे। हम्म? ये पूछ रहे हैं कौन सा मंत्र जपना चाहिए, बताइए कि क्या क्या स्मरण करना चाहिए, क्या या एक तरह से क्या पढ़ना चाहिए, पढ़ के क्या स्मरण करना चाहिए। हम लोग ये भी नहीं पूछते हैं। कोई हमारे बर्थडे पे आ, कोई बुक दे जाता है, गो क्या था, गीत गोविंद, हम कहते हैं अरे बुक आई है तो पढ़नी चाहिए, गोपाल चंपू <laughs> और हम उसको पढ़ना शुरू कर देते हैं। कहीं किसी पुस्तक मेले में गए, स्पिरिचुअल बुक्स की बात कर रहे हैं अभी, नॉवेल्स वगैरह की तो हम बात ही नहीं कर रहे हैं। I understand कि आप उस लेवल पे तो नहीं है, एटलीस्ट स्पिरिचुअल किताबों की बात करें ना, बाकियों की तो बात ही क्या करें। उसमें भी आ, कोई भी किताब हम उठा के पढ़ने लगते हैं। तीन दिन कोई किताब पढ़ी, थोड़ी कुछ पन्ने पलटे, फिर कोई और किताब उठाई, उसके पन्ने पलटे। यहाँ पर Parikshit Maharaj is such a exalted devotee of Krishna. कितने, कौन है संसार में जो परीक्षित महाराज से सीनियर हो सकता है, सोचिए। He is one of the Mahajan, is Mahajan, is Mahat, Mahatma, वो व्यक्ति जो कि मृत्यु से नहीं डरता, इतना टॉलरेंट, इतना फॉरगिविंग, जिसको बचाने के लिए स्वयं भगवान आए थे गर्भ में। ऐसा व्यक्ति तो सोचता है मैं तो जानता हूँ, I am a self realize soul, भगवान मुझे बचाने आए, हाँ तो मैं कुछ भी उठा के पढ़ सकता हूँ। और ऐसा कई बार हमारे कई भक्त ऐसा कर लेते हैं। हाँ तो यहाँ बता रहे हैं कि मुझे बताइए मुझे क्या सुनना है, क्या जपना है, क्या स्मरण करना है और कैसे पूजा करनी है। पूजा करने की हमने अलग अलग विधियां बना रखी हैं। हमारे घर में मंदिर बने हुए हैं, सबके अपने सेल्फ स्टाइल्ड मंदिर बने हुए हैं। किसी को कोई पसंद था, किसी को कोई पसंद था, कहीं कोई बाबा जी के पास गए, कभी कोई गया, कोई फोटो उठा के लाई, वहाँ रख दिया। और ऑल्टर में खिचड़ी पकी हुई है, खिचड़ी। सारे दुनिया के देवी देवता हमारे मंदिर में पाए जाते हैं, क्योंकि हम जहाँ गए वहीं का कुछ अच्छा लगा वो उठा लिया। कभी हमने ट्रेनिंग नहीं ली, क्योंकि हमें लगा ही नहीं कि इसके लिए भी ट्रेनिंग की आवश्यकता है। यहाँ पे Parikshit Maharaj is asking these are the questions. ये क्वेश्चंस एक ट्रेनर ट्रेनिंग ट्रेनिंग के हैं, ट्रेनिंग जो ट्रेनिंग ले रहा है, क्या सुनना है, क्या जपना है, क्या स्मरण करना है, क्या पूजना है, और यह भी बताएं कि क्या नहीं करना है, क्या क्या नहीं करना है। जैसे प्रभुपाद ने बोला आपको मीट ईटिंग नहीं करनी है, छोड़ देनी चाहिए।
शुरुआत कर सकते हैं भक्ति की मीट ईटिंग के साथ भी, लेकिन धीरे धीरे प्रयास करना चाहिए कि इसको छोड़ दें। गैम्बलिंग नहीं करनी, जुआ नहीं खेलना चाहिए, पराई स्त्री से संबंध नहीं बनाना चाहिए, बिल्कुल नहीं बनाना चाहिए, और आ, नशा नहीं करना चाहिए, किसी प्रकार का नशा नहीं करना चाहिए। इन सबको छोड़ने का प्रयास धीरे धीरे करना चाहिए। डोंट्स प्रभुपाद ने बताए। और बहुत सारे जैसे जैसे हम भक्ति में आगे बढ़ते हैं तो हम सुनते हैं कि किसी से ईर्ष्या नहीं करनी चाहिए, द्वेष नहीं करना चाहिए, किसी की निंदा नहीं करनी चाहिए, इत्यादि इत्यादि आदि। कई चीज़ें हम डोंट्स सुनते रहते हैं। तो वो पूछ रहे हैं कि क्या क्या नहीं करना चाहिए, कृपया करके मुझे सब बतलाएं। यानी कि भक्ति इतनी सरल भी नहीं है, हम्म, इसके लिए हमें मेहनत करनी पड़ेगी। ये दैवीय गुणों को अर्जित करने के लिए हमें मेहनत करनी पड़ेगी। इसीलिए हम श्रवण करते हैं, क्योंकि बार बार श्रवण करने से हमारा हृदय शुद्ध होता है। It is not an see easy कि कोई मंत्रों का कुछ गुच्छा कोई पढ़ लिया और फटाफट फटाफट सवेरे रोज ऐसे ऐसे कुछ घुमाया घुमाया, कुछ कुछ मंत्र बोले और चले ऑफिस को। सुनना ऐसा चाहिए जो हृदय में उतरे और उसमें कुछ इंट्रोस्पेक्शन हो, कुछ हृदय में परिवर्तन आए। तो कृपया करके मुझे ये सब कुछ बताइए। नूनम भगवतो बृहन गृहेषु गृहमेधिनाम ना लक्ष्यते ह्रावस्थानमपि गोदोहनम क्वचित। हे शक्ति संपन्न ब्राह्मण, कहा जाता है कि आप लोगों के घर में मुश्किल से उतनी देर भी नहीं रुकते जितनी देर में गायें दुही जाती है। रुकते ही नहीं हो आप दूसरों के घरों में, क्योंकि एक संन्यासी का एक नेचर होता है। हम सुनते हैं वृंदावन के षड गोस्वामियों के बारे में, छह गोस्वामी जिन्होंने वृंदावन की खोज करी। रूप और सनातन आपने सुना ही है, जीव गोस्वामी, गोपाल भट्ट गोस्वामी, रघुनाथ दास गोस्वामी, रघुनाथ भट्ट गोस्वामी, ये छह गोस्वामी जिन्होंने जो चैतन्य महाप्रभु के शिष्य थे और बाद में इन्होंने भक्ति संप्रदाय को बढ़ाया। तो ऐसा सुनते हैं कि ये छह गोस्वामी वृंदावन में रहते थे और खोज करते थे लीला स्थलियों की, ग्रंथों की रचना करते थे, प्रचार करते थे, लेकिन इस सब के बावजूद एक दिन में एक पेड़ के नीचे सोते थे, अगले दिन उस पेड़ के नीचे नहीं सोते थे, ताकि कहीं पेड़ से आसक्ति ना बन जाए। आजकल तो पेड़ के नीचे ही तो जमावड़ा बनता है, क्योंकि पेड़ के नीचे एक दीवार खड़ी होती है, फिर वो एक काला पत्थर लग के शनि देव वहाँ जाते हैं, फिर बजरंग बली वहाँ जाते हैं, थोड़ी देर में चारों दीवारें बन जाती हैं, फिर थोड़े दिनों में छत बन जाती है और पंडित जी का परमानेंट खुद का, बच्चों का, पत्नी का ठिकाना बन जाता है। लेकिन ये जो छह गोस्वामी थे वो एक दिन एक पेड़ के नीचे, उसके बाद दूसरे पेड़ के नीचे, कहीं पेड़ से भी आसक्ति ना हो गई, जगह से आसक्ति हो जाती है ना रहते रहते रहते। अब किसी व्यक्ति को बोलो प्रभु जी ये घर बदलना पड़ेगा, घर तो नहीं बदल सकता जी, ना ना जी ना ना, इतने सालों से रह रहा हूँ, घर कैसे बदल लूँ जी, रिश्तेदार हैं, पड़ोसी हैं, सबको जानते हैं। अरे प्रभु जी वहाँ पे भक्त मिलेंगे, ना जी ना, भक्ति कर लेंगे जी, जूम से हो तो रही है भक्ति, कर लेंगे ऐसी भक्ति।
हाँ, तो हमारी आसक्ति हो ही जाती है जगह से। तो इसलिए यहाँ बता रहे हैं कि हे शुकदेव गोस्वामी, आप लोगों के घर में उतनी देर भी नहीं रुकते कि जितनी देर में गायें दुही जाए। हम्म, इतनी देर भी नहीं रुकते हैं। तो यहाँ प्रभुपाद बता रहे हैं पुराने ज़माने की बात में, पुराने ज़माने में हर घर में गायें होती थी और गरीब से गरीब व्यक्ति के पास भी आठ दस गायें तो होती थी और इतना दूध होता था कि जो भी आए, आजकल तो पानी पिला दें तो बहुत बड़ी बात है, दूध तो कोई चाय पिला देंगे जी, चाय पियेंगे चाय, क्योंकि चाय में इतना जाएगा पानी और इतना सा जाएगा दूध, हल्की सी वाइटिश दिखना चाहिए, कुछ वाइटिश कुछ है, बाकी तो पत्ती काम कर ही देगी अपना। हाँ, तो चाय तो हम पिलाने को तैयार हो गए, कोई दूध मांग ले तो लगता है भैया दूध मांग रहा है, बड़ा आया नवाब दूध मांग रहा है। हम्म, दूध बड़ा एक्चुअली मुश्किल वस्तु हो गई है आज की डेट में। तो प्रभुपाद बता रहे हैं कि हर किसी के पास इतना दूध होता था हाँ, कि वो किसी को भी आराम से दूध देने में हिचकते नहीं थे। आ, घर में कोई आया, लो जी दूध पकड़ो, और बड़े बड़े मोटे से, वो मैंने देखा है वो इतने मोटे गिलास होते थे, आजकल के स्टील के गिलास तो बड़े हल्के से होते हैं, भारी गिलास एकदम, ऐसे गिलासों में वो दूध दे देते थे। लेकिन दूध देने निकालने में जितना समय लगता है उतनी देर भी नहीं रुकते थे वो तो। यानी कि पहले से घर में दूध है तो तो शुकदेव गोस्वामी को आप दे पाओगे। अगर अरे शुकदेव गोस्वामी आए हैं, पाँच मिनट बैठिए जरा मैं दूध निकाल दूं, उतनी देर में वो निकल लिए। हम्म? आपको पहले से रेडी रखना पड़ेगा, <laughs> इतना कुशल होना पड़ेगा यदि संतों की सेवा करनी है। और इतनी देर में ही ये आपकी कुशलता है कि उनसे कोई ऐसा प्रश्न पूछना है जिससे हमारी, हमारा उद्धार हो सके। ऐसा ना हो कि वो आए और चले जाएं। हाँ, क्योंकि संतों के हृदय में भगवान रहते हैं। कुछ ना कुछ ऐसा प्रश्न पूछा जाए कि वो हमें भगवान को दे के चले जाएं। लेकिन अक्सर हमारा समय रहता है, स्वामी जी आए हो बताओ बड़ी दिक्कत आ रही है, ये गाय दूध नहीं दे रही है, हम्म, उसका ये हो गया है, ये चिंटू जो है फेल हो गया है, ये जो चिंटू के पापा हैं इनकी नौकरी छूट गई है, और बस यही पूछ के रह जाते हैं। उनके हृदय में गोविंद थे, गोविंद तो कहीं आए ही नहीं, बाहर ही निकल पाए, और यही मसले सुलझते रहे। तो किस लिए कहते हैं कि संत लोग हमारे घरों में हमको पवित्र करने आते हैं और वो थोड़े से समय में हमें कुछ ना कुछ उनको सर्व भी कर देना है और कुछ ना कुछ उनसे ऐसा बुलवाना है जिससे हमारे हृदय में भी गोविंद ट्रांसफर हो सके। तो ये सुन के सुत गोस्वामी ने कहा, श्री सुता उवाच एवं आभाषितः पृष्ठ स राज्ञा सलक्षणया गिरा प्रत्यभाषत धर्मज्ञ भगवान बादरायणी। श्री सुत गोस्वामी ने कहा, इस तरह मीठी भाषा का प्रयोग करते हुए राजा ने बातें की तथा प्रश्न किए। तब व्यासदेव के पुत्र जो महान तथा शक्ति संपन्न पुरुष एवं धर्मवेत्ता थे, उन्होंने उत्तर देना प्रारंभ किया। तो किसके बारे में बता रहे हैं? तो पहले तो बता रहे, बता ही खुद ही बता रहे हैं कि जो उन्होंने बातें करी, कैसे करी, बड़े प्रेम से, हम्म, बड़े प्रेम से उन्होंने बातें करना शुरू किया। ये परीक्षित महाराज के बारे में जैसे हमने सुना, मीठी भाषा का प्रयोग करते हुए राजा ने बातें करी। राजा क्षत्रिय था, आप कह सकते हैं क्षत्रिय तो रौबीला व्यक्ति होता है, रौबीला, लेकिन उन्होंने बड़ी मीठी भाषा का प्रयोग किया। और तब उसके बाद में जब व्यासदेव के पुत्र शुकदेव गोस्वामी बड़े प्रसन्न हो गए कि बड़े उपयुक्त प्रश्न पूछ रहा है लड़का, अच्छा लड़का है, शक्ति संपन्न पुरुष एवं धर्मवेत्ता थे, उन्होंने उत्तर देना प्रारंभ किया। और आप सभी लोगों को बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशंस कि आप लोगों की अथक किससे पेशेंस से, मैं बहुत अच्छा तो नहीं बोल पाता, लेकिन आपने फिर भी इतनी पेशेंस दिखाई, मुझको मोटिवेट किया कि हम लोग श्रीमद् भागवत के पहले कैंटो को समाप्त कर पाए। हम्म? तो हमने पहला कैंटो समाप्त कर दिया है। ऐसा लगता नहीं था कि ऐसा हो जाएगा, एक एक दो दो तीन तीन श्लोक पढ़ के भी हम यहाँ पर पहुँच गए। हाँ, इसलिए कहते हैं slow and steady wins the race, patience, उत्साहात निश्चयात धैर्यात। लेकिन अभी हम समाप्त नहीं करेंगे इसको, अभी हम लोग अट्ठारहवें अध्याय और उन्नीसवें अध्याय को फिर से इसका रिवीजन करेंगे, क्योंकि रिवीजन दोनों अध्यायों का रह गया है। तो इन दोनों का अध्याय को रिवीजन हम करेंगे और फिर इसको दूसरे कैंटो में हम चलेंगे। तो थोड़ी देर हम पहले अध्याय का यानी कि अट्ठारहवें अध्याय का रिवीजन आज शुरू कर देते हैं। थोड़ा सा रिवीजन पढ़ लेते हैं, पाँच मिनट। ओके, तो अठारहवां अध्याय जो कि परीक्षित महाराज को कैसे ब्राह्मण के पुत्र से श्राप मिला उसके बारे में था। और शुरुआत इसकी होती है परीक्षित महाराज के जन्म से। एक समरी के रूप में सुत गोस्वामी परीक्षित महाराज के जन्म और उसके जीवन के बारे में जल्दी से बता देते हैं, हाँ, ताकि क्यूरियोसिटी डेवलप हो सामने वाले के अंदर और, और प्रश्न पूछे। हाँ, तो वो बताते हैं शुद्ध गोस्वामी कि इनका जो बर्थ था बड़ा महान था, क्योंकि इनके बचपन में ही इनके पेट में अश्वत्थामा का जो अटैक हुआ माँ के पेट में, और भगवान द्वारा ये स्वयं बचाए गए, इसलिए इनका नाम भी विष्णु रात पड़ा, one who is protected by Vishnu. उसके बाद इनकी कॉन्शियसनेस ऐसी थी, इनकी चेतना ऐसी थी कि हमेशा भगवान के ही चेतना में लगे रहते थे। ऐसी चेतना थी कि इनको एक ब्राह्मण के पुत्र द्वारा श्राप मिला, लेकिन फिर भी ये बिल्कुल नहीं डरे कि मुझे एक सांप को सांप डस लेगा और मेरी मृत्यु होने वाली है। जनरली आदमी को पता लग जाए सांप से मरेगा तो एक कमरे में जाएगा, कमरे के सारे दरवाजे बंद कर लेगा, दरवाजों के नीचे रबड़ लगा देगा, खिड़कियों को सील पैक कर देगा, कहीं से सांप घुस ना पाए, है ना आदमी ऐसा। लेकिन ये कहाँ बैठ गए? गंगा जी के किनारे। अब गंगा जी में से ही निकल के आ गया तो, है ना, सांप तो होते ही है पानी में, लेकिन ये बिल्कुल इस चीज़ से डरे नहीं। हम्म? ये बिल्कुल सरेंडर्ड व्यक्ति थे। हाँ, ये इन्होंने सारी मटेरियल अटैचमेंट को त्याग दिया और शुकदेव गोस्वामी को इन्होंने सरेंडर किया। तो समरी में सुत गोस्वामी बता रहे थे, अभी तो हम डिटेल में पढ़ रहे हैं।
तो ये सब कुछ भगवान की सुप्रीम पोजीशन को समझकर सब कुछ त्याग कर परीक्षित महाराज गंगा जी के किनारे पर बैठ गए। और फिर चौथे श्लोक में बता रहे हैं कि ग्लोरियस यानी कि दिव्य मृत्यु किसको कहते हैं, महान मृत्यु किसको कहते हैं। महान मृत्यु उसको कहते हैं एक उस व्यक्ति की जिसने अपना पूरा जीवन भगवान के विषय में चर्चाएँ करने में निकाल दिया हो और पूरा जीवन इसमें निकाल दिया हो भगवान के चरणों का स्मरण करने में, यानी कि how can I serve Krishna and devotees, इस ख्याल में और इस प्रयास में जिसने अपना पूरा जीवन निकाल दिया, उस व्यक्ति की मृत्यु, उसका जीवन वास्तव में महान है। समझ में आया? जिसने पूरा जीवन भगवान की भक्ति में, चर्चाओं में निकाल दिया हो और पूरा जीवन भगवान की भक्तों की सेवा में लगा दिया हो, उसका जीवन, उसकी मृत्यु महान है। हम्म? फिर बताते हैं कलयुग के बारे में पांचवें और छठे श्लोक में कि कलयुग का स्थिति ये हो गई थी कि भगवान के जाने के बाद कलयुग तो आ गया था, लेकिन वो पनप नहीं पा रहा था, हम्म? क्योंकि परीक्षित महाराज उसको पनपने नहीं दे रहे थे, आप जानते ही हैं। हाँ, उसको पनपने के लिए जगह ही ऐसी थी बताई कि जाओ वहाँ पे जहाँ मीट ईटिंग होती है वहाँ चले जाओ, जहाँ पे नशा होता हो वहाँ चले जाओ, जहाँ पराई स्त्री गमन होता हो वहाँ चला जाओ। हम्म? तो ऐसी जगह उसको मिलेगा, जहाँ जुआ खेला वहाँ मिलती नहीं थी, तो पनप नहीं पा रहा था। और सातवें श्लोक में बताते हैं कि ऑल्दो कलयुग तो बुरा है, लेकिन कलयुग की कुछ क्वालिटीज़ भी हैं। कलयुग की क्वालिटीज़ ये है कि हम अच्छा कार्य करने का यदि संकल्प ले लेते हैं तो उसका फल मिल जाता है, संकल्प लेने से ही, करने के बाद तो और मिलता है, लेकिन बुरा कर्म का, बुरे कर्म का फल तभी मिलता है जब हम बुरा कर्म करते हैं। यानी कि मन में अगर बुरा सोच रहे हैं तो उसका फल नहीं मिलता है। लेकिन हम पर्सनली हम ये विचार करते हैं कि यदि मन में बुरे कर्म का विचार आ जाता है तो एक दिन कार्यों में भी आ जाता है। लेकिन ये उनके लिए है कि मन में आया और बुद्धि से समाप्त कर दिया, किसी वैष्णव से मिले, रिवील किया, समाप्त कर दिया, तो उसका कोई रिएक्शन नहीं लगेगा। तो इसलिए कलयुग का फायदा भी है। हम्म? इसलिए कलयुग जो है, जो मूर्ख लोग हैं उसके, उनके लिए बड़ा भयभीत करने वाला समय है, लेकिन समझदार लोगों के लिए कलयुग महान है, क्योंकि हम ये भी जानते हैं कि कलयुग में केवल नाम के जपने से ही भगवान को प्राप्त किया जा सकता है। हम्म? तो ये सारी बातें सूत गोस्वामी ने बताई और बोला कि <clears throat> मैंने अब सब कुछ तुम्हें बता दिया, जो जो तुमने मुझसे प्रश्न पूछा था वो मैंने तुम्हें सब कुछ बता दिया। हम्म? तो और अंत में कहते हैं कि जो भगवान की लीलाओं को सुनने के लिए हम्म, बड़े इच्छुक हैं, वो व्यक्ति वास्तव में ट्रांसेंडेंटल क्वालिटीज़ वाले हैं और वो डेवलप भी कर लेते हैं। ओके। और जो लोग परफेक्शन चाहते हैं अपनी लाइफ में, उसको उनको भगवान की लीलाओं के सुनना चाहिए। तो ये दस श्लोक बोलने के बाद अब वो चुप हो गए। अब जो है सामने वालों के अंदर, वहाँ सौनक इत्यादि ऋषि के अंदर और उत्सुकता बढ़ गई और बोलते हैं, ओ सुत गोस्वामी, सुनो सुनो सुनो, आपकी लंबी उम्र हो, आप लंबा जिए, आपका फेम चारों तरफ, आपका प्रसिद्धि चारों तरफ फैल जाए, अब उनकी ग्लोरीफाई करने लगे। देखिए ये भागवत सिखाता है, क्योंकि अब उनसे कुछ प्रश्न पूछना चाहते हैं। कहते हैं अभी चुप मत होइए, आप चुप क्यों हो गए? आप महान हैं, आपकी उम्र बढ़ती रहे, आप हमें अमृत का पान करा रहे हैं। हुँ? हमारी जो शरीर थे यज्ञ कर करके काले पड़ गए थे आग में, स्वाहा स्वाहा करे जा रहे थे और अग्नि जलती थी, धुआं फेंकती थी, हमारी खाल झुलस गई, लेकिन वो आनंद नहीं मिला हमें। अब जो आनंद मिल रहा है तुम्हारे मुख से इस श्रवण करके, ये जो कथा तुम बोल रहे हो, इसलिए आप बोलते ही रहिए। बोलते हैं तेरहवें श्लोक में कि एक छोटा सा मूवमेंट भी अगर एक भक्त के साथ बिता लिया जाए, उसको आप कंपेयर नहीं कर सकते हैं किससे? मुक्ति से, स्वर्ग में जाने से। और संसार की वस्तुओं की तो बात ही क्या करें। एक मूवमेंट अगर हम भक्त के साथ बिता लें, थोड़ा सा समय भी अगर हम किसी के भक्त के साथ बिता लें, तो वो उसको कंपेयर नहीं कर सकते संसार स्वर्ग के, स्वर्ग के मिलने से भी, ऐसा बता रहे हैं। इतनी पावर ऑफ एसोसिएशन है। और आपके मुख से पर चौदहवें श्लोक बताते हैं कि जो रस जो मिलता है भगवान की कथाओं को सुनने से, वो समाप्त ही नहीं होता है, मतलब उससे सेटिस्फेक्शन नहीं होती है, और प्राप्त करने का मन करता है। जितना हम सुनते चले जाते हैं उतना ज़्यादा और सुनने का मन करता है। हुँ? तो ऐसा वो बताते हैं कि इसमें कोई संतुष्टि नहीं मिल पा रही है, इतना सुनने का मन कर रहा है। पंद्रहवें श्लोक बताते हैं, पंद्रहवें श्लोक में बताते हैं क्वालिटीज ऑफ स्पीकर, कि एक स्पीकर की क्या क्वालिटीज होती हैं, एक सुनने वाले की क्या क्वालिटीज होती हैं, सब्जेक्ट मैटर क्या होना चाहिए। तो यहाँ बताते हैं स्पीकर यानी कि जो बोलने वाला है, बोलने वाले की क्या क्वालिटी है कि बोलने वाला के जीवन में भगवान ही एकमात्र ऑब्जेक्ट है सर्व करने के लिए, या भगवान के भक्त वो तो उसके साथ ही है। यानी कि एक स्पीकर वही होना चाहिए जो भागवतम हमारे सामने बोलने आते हैं लोग। हाँ, कई लोग भागवत बोलते हैं, तो कौन होना चाहिए भागवत का वक्ता? भागवत का वक्ता होना चाहिए जिसके लिए कृष्ण सुप्रीम पर्सनैलिटी है, उसका जीवन है और सब कुछ है। ऐसा व्यक्ति ही बोलेगा तभी उसका लाभ होगा। तो ये तो बोलते हैं स्पीकर की क्वालिटी जो कि आपके अंदर है सुत गोस्वामी। सुनने वाला कैसा होना चाहिए? बहुत ही ईगर होना चाहिए, and we are very eager to hear. उसके अंदर सुनने के लिए बड़ी उत्सुकता होनी चाहिए। सब्जेक्ट मैटर क्या होना चाहिए? सब्जेक्ट मैटर होना चाहिए भगवान की अद्वितीय लीलाएं, महान लीलाएं, जिनको सुनकर सारी तरफ पवित्रता छा जाती है। तो इसलिए हम भगवान के विषय में सुनना चाहते हैं, हम सुनने के लिए बहुत ईगर हैं, और एक आप एक क्वालिफाइड व्यक्ति हैं जिसके जीवन में कृष्ण ही सब कुछ हैं, इसलिए बोलते रहिए, बोलते रहिए, बोलते रहिए।
और इस प्रकार से परीक्षित जो है भगवान के चरणों को प्राप्त किया, भगवान के चरणों को परीक्षित महाराज ने शुकदेव गोस्वामी से सुन के। इसलिए उस उस अनलिमिटेड भगवान के विषय में बताइए, उस ग्रंथ को पढ़िए जो परम है, सुप्रीम है, जो पुण्यम है, प्यूरिफाइंग यानी कि शुद्धि करने वाला है, जो वंडरफुल है, बहुत ही अनोखा है, दिव्य है, और जो भक्ति योग से परिपूर्ण है, हुँ? और जो परीक्षित महाराज को बोला गया था शुकदेव गोस्वामी के द्वारा और जो भक्तों को बड़ा प्रिय है, उस भागवतम की कथा आप हमें सुनाइए। तो इस प्रकार से सत्रहवें श्लोक तक हमने समरी करी। अब हम सत्रहवें श्लोक से आगे की समरी अठारहवें अध्याय की कल पढ़ेंगे और फिर उन्नीसवें अध्याय की समरी करेंगे और इस प्रकार हम पहला कैंटो समाप्त करेंगे। ग्रंथराज Srimad Bhagavatam की जय, श्रील प्रभुपाद की जय।